राजनीति विज्ञान व प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित हिंदी में जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। B A M A, B Ed तथा एम एड के विद्यार्थियों के लिए विशेष पाठ्य सामग्री प्राप्त करने के लिए बेल आइकन भी दबाएं। नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम KAUTILYA के मंडल सिद्धांत के बारे में जानेंगे। विद्यार्थियों, KAUTILYA के मंडल सिद्धांत की अगर हम बात करें तो मंडल का अर्थ समूह से लिया जाता है। मंडल केंद्र ऐसा राजा या राज्य होता है जो पड़ोसी राज्यों को जीतकर अपने में मिलाने के लिए सदैव प्रयत्नशील रहता है। KAUTILYA ऐसे केंद्रित राज्य को जो मंडल सिद्धांत के मध्य में है उसे विजिगीषु का नाम देता है। विजिगीषु का अर्थ होता है विजय चाहने वाला राजा। KAUTILYA के मंडल सिद्धांत में बारह राज्यों को मिलाकर मंडल बनता है। KAUTILYA का मत था कि विजय की लालसा राज्य का एक प्रमुख गुण होता है। यदि राजा या राज्य सभी प्रकार के नियम जिसका उल्लेख उसने मंडल सिद्धांत में किया है उसका पालन करता रहे तो समस्त राज्यों पर विजय प्राप्त कर चतुरांत राजा बन सकता है। अगर हम मंडल सिद्धांत के बारे में जानें तो आप इस चित्र में देखेंगे कि मध्य में विजिगीषु राजा मतलब विजय चाहने वाला राजा है। उसके पड़ोस में जो राज्य आते हैं उसे वह अरि राज्य कहता है। अरि का मतलब होता है शत्रु राज्य। जो राज्य की सीमाओं से लगा होता है उसे अरि या शत्रु कहकर KAUTILYA बुलाता है। उनमें परस्पर संघर्ष की सदा संभावना बनी रहती है। प्रत्येक राज्य अपने साम्राज्य का विस्तार करने के लिए पड़ोसी राज्य का क्षेत्र हड़पने के विचार सदैव मन में रखता है। इसी कारण पड़ोसी राज्य अरि या शत्रु राज्य कहलाता है। विद्यार्थियों, KAUTILYA अरि राज्य के बाद मित्र राज्य की बात करता है। विद्यार्थियों, विजिगीषु राज्य की सीमा से दूर किंतु उसके पड़ोसी राज्य से मिला हुआ राज्य और अरि का मित्र होता है। कहने का आशय यह है कि निकटतम पड़ोसी राज्य का राजा शत्रु और उसके आगे का मित्र और उससे भी आगे का अरि मित्र, इस प्रकार का क्रम चलता रहता है। यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगी कि एक राजा का पड़ोसी राज्य स्वाभाविक रूप से उसका शत्रु राज्य होता है, जिसे हमने अरि राज्य कहा है। दूसरा स्वाभाविक बात है कि मित्र का मित्र या शत्रु का शत्रु तो मित्र होता है, लेकिन शत्रु का मित्र शत्रु होता है। कहने का आशय यह है विद्यार्थियों कि अपने निकटतम पड़ोसी राज्य का राजा शत्रु और उसके आगे का मित्र और उसके आगे का अरि मित्र यानी शत्रु मित्र कहलाता है। इस प्रकार क्रम चलता रहता है। ये पांच राज्यों जो विजिगीषु के सामने वाले या आगे की दिशा में आते हैं और उसी प्रकार कुछ राज्य उसके पीछे की दिशा मतलब पीठ की दिशा की तरफ आने वाले, विजिगीषु राजा की पीठ की दिशा के पीछे आने वाले पणिग्रह यानी पीछे के शत्रु या पणिग्रह सीमा से लगा हुआ राज्य, अक्रांदा कहलाता है। इसके आगे के दो राज्य पणिग्रहण और अक्रांदा, इस प्रकार पी, पीछे के चार राज्य मंडल में आते हैं। विद्यार्थियों, यदि आप सिंपल रूप पे समझेंगे इसको तो पाणिग्रह जो होता है राज्य, वो राजा का शत्रु कहलाता है और अक्रांदा हमेशा विजिगीषु यानी विजय चाहने वाले राजा का मित्र कहलाता है। इस प्रकार से ये दस राज्यों की सीमा हो जाती है। विद्यार्थियों, KAUTILYA ने मंडल सिद्धांत में टोटल बारह राज्य बताए हैं। इसमें से दस राज्य तो इस प्रकार से हो जाते हैं। बचे दो राज्य की अगर हम बात करें तो मध्यम और उदासीन। मध्यम ऐसा राज्य है जिसका विजिगीषु या अरि राज्य दोनों की सीमाओं से लगा हुआ होता है। मध्यम राज्य दोनों की, चाहे वह परस्पर मित्र हो या शत्रु, सहायता करने में समर्थ होता है और आवश्यक होने पर दोनों का अलग अलग मुकाबला भी कर सकता है। ऐसे राज्य को KAUTILYA मध्यम राज्य की श्रेणी में रखता है। वहीं KAUTILYA उदासीन राज्य की अगर बात करता है तो ये अरि और मध्यम और विजिगीषु इन तीनों की सीमाओं से परे होता है। ये बहुत शक्तिशाली होता है। उपयुक्त तीनों के परस्पर मिलने होने की दशा में उनकी सहायता कर सकता है, उनके परस्पर ना मिलने होने की दशा में प्रत्येक का मुकाबला भी कर सकता है। इस प्रकार बारह राज्यों का ये समूह मंडल कहलाता है। विद्यार्थियों, मंडल सिद्धांत के आधार पर KAUTILYA इस बात का निर्देश देता है कि एक विशेष राज्य के कौन मित्र हो सकते हैं और कौन शत्रु। राजा या राज्य को अपनी नीति और योजना इस बात को ध्यान में रखकर ही निर्धारित करनी चाहिए। विद्यार्थियों, सरल शब्दों में यहाँ पे मैं एक उदाहरण के रूप में समझाना चाहूँगी कि वर्तमान समय में भारत की सीमाएं पाकिस्तान और चीन से लगी हुई हैं। इन राज्यों के साथ भारत के मतभेद बने रहते हैं तथा भारत के प्रति मतभेद की इस समानता के कारण पाकिस्तान और चीन परस्पर मित्र बन जाते हैं। इस प्रकार भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान तीनों देशों के पारस्परिक संबंधों को भी मंडल सिद्धांत के आधार पर समझा जा सकता है। विद्यार्थियों, मंडल सिद्धांत को समझना थोड़ा सा टिपिकल है, लेकिन यदि आप इसको समझने की कोशिश करेंगे तो ये आसानी से आपको समझ आ सकता है और ये अक्सर क्वेश्चंस पेपर में पूछा जाता है। धन्यवाद। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें व बेल आइकॉन भी दबाएं। धन्यवाद।